नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे चुनाव से। इस साल के अंत में दो राज्यों में चुनाव हैं, गुजरात और हिमाचल। ये दोनों चुनाव कांग्रेस, बीजेपी और आम आदमी पार्टी, इन तीनों के लिए बहुत ज्यादा मायने रखते हैं। लेकिन साल 2024 का लोकसभा चुनाव भी है। साल 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशांत किशोर क्या रणनीति बना रहे हैं और प्रशांत किशोर की रणनीति का किस पार्टी को कितना फर्क पड़ेगा। हालांकि देखा जा रहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले प्रशांत किशोर ने अभी हाल ही में कई इंटरव्यूज दिए हैं, जिसमें से एक इंटरव्यू उन्होंने ये दिया है जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री को लेकर अपनी बात रखी। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी के बाद दूसरा बड़ा चेहरा बीजेपी की तरफ से कौन हो सकता है, लेकिन कांग्रेस पार्टी का भी जिक्र हो रहा है। दरअसल ये देखा गया कि अभी हाल ही में पांचों राज्यों में चुनाव हुए हैं और सबसे बड़ी बात क्या है कि पांचों राज्यों के चुनाव में उत्तर प्रदेश पर अगर नजर दौड़ाई जाए तो कांग्रेस ने यहां पर priyanka gandhi पर दाव नहीं खेला। तो ऐसे में माना जा रहा है कि क्या कांग्रेस पार्टी प्रियंका को लोकसभा चुनाव के समय उतार सकती है और अगर उतारेगी तो जनता पर कितना बड़ा फर्क पड़ेगा, पार्टी पर कितना बड़ा फर्क पड़ेगा। हालांकि प्रशांत किशोर वो रणनीतिकार हैं जो एक समय में कांग्रेस पार्टी के साथ रहकर काम कर चुकी हैं। हालांकि अभी देखने को ही मिला था कि प्रशांत किशोर कांग्रेस में शामिल होने ही वाले थे, पार्टी के साथ मिलकर काम करने वाले थे, लेकिन बात नहीं बन पाई। तो ऐसे में देखा जा रहा है कि प्रशांत किशोर ने कहा कि कांग्रेस पार्टी जो न-, रणनीति बना रही है, जो नीति बना रही है, अगर सही दिशा में वो री-, नीति रहेगी तो इसका बड़ा फर्क देखने को मिलेगा। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि priyanka gandhi को ज्यादा एक्टिव होने की जरूरत है, यानी कि सोशल मीडिया का, अ, क्षेत्र हो या फिर जमीनी स्तर का क्षेत्र हो, यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा priyanka gandhi जनता से जितना ज्यादा जुड़ाव करेंगी इसका फायदा मिलता नजर आएगा। दरअसल मौजूदा समय में कांग्रेस, अ, पार्टी की हालत फिलहाल तो खराब दिखती नजर आ रही है, लेकिन कांग्रेस पार्टी में लगातार जिस तरह से बैठकों का दौर जारी है उसे देखकर ये माना जा रहा है कि शायद आगामी समय के चुनाव को भी ध्यान में रखकर कांग्रेस पार्टी काम कर रही है। इसके साथ ही साल 2024 के लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखकर भी पार्टी काम कर रही है। हालांकि देखना होगा कि क्या कांग्रेस पार्टी priyanka gandhi पर वो दांव खेलेगी और लोकसभा चुनाव के समय अगर कांग्रेस पार्टी priyanka gandhi पर दांव खेलती है तो इसका पार्टी पर कितना फर्क पड़ता नजर आएगा, इसका जमीनी स्तर पर फर्क कितना पड़ता नजर आएगा। हालांकि जनता को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस पार्टी लगातार महंगाई की बात कर रही है। एक और यहाँ जहां देखा जा रहा है कि बीजेपी जहां धर्म और राजनीति, धर्म और जाति की राजनीति कर रही है, चाहे ज्ञानवापी मस्जिद का मामला हो या फिर बुलडोजर का। उत्तर प्रदेश से बुलडोजर की शुरुआत होती है, दिल्ली तक पहुंच जाती है। दिल्ली में लगातार अतिक्रमण को हटाया जा रहा है, लेकिन इलाके भी वो चुने गए हैं जहां पर मुस्लिमों की आबादी सबसे ज्यादा है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर जो बवाल कटा हुआ है उस पर भी योगी सरकार घिरती नजर आ रही है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि ज्ञानवापी मस्जिद का मामला अभी सुलझा भी नहीं था कि ताजमहल के 22 कमरों के रहस्य पर बात बनाई है। एक और जहां इसे सीधे तौर पर हिंदू मुस्लिम करती बीजेपी नजर आ रही है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी जनता के लिए काम कर रही है। हालांकि देखना होगा कि क्या priyanka gandhi को लेकर बड़ा दाव कांग्रेस पार्टी खेल सकती है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।